कि गाड़ी को अगर पर्चेज करते हैं तो इस गाड़ी की आपको चावी कुछ इस टाइप की देखने को मिल जाती है चलिए इस चावी से करते हैं गाड़ी को स्टाट और जानते हैं मीटर की साड़ी इंफोर्मेशन को तो देख सकते हैं इस टाइप से आप इगनिशन में क ली लगा सकते हैं तो एक बार की लगाने में दो सकते हैं गीर तेड़ मोड लगी हrän बीड़ेते हैं मुल जाती है महांगे편 nee इह पर आपको देखने को स्टरीब थे ल चती है और नीचे से आप यहांपर लाइट गल ये सुटीम ने यहां पर आपको high beam low beam की जलाने की switch आपको यहां पर देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको छोटी सी switch जिसके माध्यम से अप इनडिकर को एजी में जला सकते हैं तो चलिए इस गारी का मैं आपको होरण बजाकर एक बें टो फरंट लुक में आपको यहां पर एक वाइजर लगी वी देखने को मिल जाते हैं जो कि काफी बड़ी दी गई है और आगे में आपको यहां पर देख सकते हैं आरोन फाइप एम मोडल है तो यहां पर आपको लिखी वी देखने को मिल जाते हैं और आगे में आपको दो मेर ल यह लाइट दोनों साइड में देखने को मिल जाती है और फरंट से इस गाड़ी का लुक वेगरों देख सकते हैं काफी सांदार लुक कंपनी का द्वारा और इस गाड़ी की में सस्पेंशन की बात करो तो इस गाड़ी में आपको गोल्डन कलर की यूस्टी सस्पेंशन सब्सक्राइब महीं सब्सक्राइब देखने को मिल जाती है और फेर फ्रहन टायर कि में सबूसक्राइब देखने को मिल जाती है मांगी साइड में आपको यह आरोन फाइब एम मोडल है तो यहां पर आपको आरोन फाइब एम लिखी वी देखने को मिल जाती है जो कि यह इसमें आपको बुलू कलर की स्टिकर लगी वी देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको क्विक सिफ्टर यहां पर पावर की बात की जाए तो इस गाड़ी में आपको 18.4 PS की power और 14.2 NM की torque देखने को मिल जाती है gear shifting की बात की जाए तो इस गाड़ी में आपको 6 speed gear देखने को मिल जाती है यहां पर आपको ब्रेकिंग लाइट देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको दो इंडिकेटर लाइट देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको दो इंडिकेटर लाइट देखने को मिल जाती है यहां पर आपको रेप्लेक्टर लाइट देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको छोटी से जगें मिल जाती है जहाँ पर आप अपने अनुसरा नंबर पुलेट वगर वेजी में लगा सकते हैं इस गाडी में आपको बेक टायर 140 70 r70 का आपको इस गाडी में बेक टायर देखने को मिल जाती है और बेक डिस्क ब्रेक की बात की जाए तो इस गाड़ी में आपको 220 mm की देखने को मिल जाती है और साइट परफाइल वगरों आप देख सकते हैं तो कुछ इस ट्रैप की आपको देखने को मिल जाती है बाकि इस साइट से भी आप गारी का लुक वेगर हो देख सकते हैं यहां पर आपको बीबे लिखी वी देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको यामा की ब्रांडिंग लगी वी देखने को मिल जाती है और इस गारी की में फ्यूल टेंक की बात करो तो इस गारी में आपको 11 लिटर की फ्यूल टेंक देखने को मिल जाती है इसमें आपको किक सिस्टम देखने को नहीं मिलती है दोस्तों और अपने अनुसार अगर आपको जरूरत पड़ी तो आप किक सिस्टम इसमें लगा सकते ह और इस साइड में भी आपको यह आरोन 5M मोडल है तो यहां पर लिखी भी देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको विक शिफ्टर और यहां पर आपको एक इंडिकेटर लाइट और इस साइड से भी गारी का लुक वेगर आप देख सकते हैं काफी अच्छी लुक कंपनी के दौरा प्रोवाइट की गई हमें तो यह गारी का लुक बहुत अच्छी लगे दोस्तों आपको यह गारी का लुक कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और अपनी राया आप कमेंट बॉक्स में जरूर दे सकते हैं और इस गाड़ी कि मैं प्राइज की बात करूँ तो इस गाड़ी का एपको आपको ओन रोट प्राइज 2,15,000 रुपे पर रहे दोसतों और इस गाड़ी को आप लोन पपर लेना चाहते हैं तो शत्त से करके इस गारी को आप एजी में ले जा सकते हैं और अपनी मनों कामना को पूरा कर सकते हैं